हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का मैथ बुक है, चैप्टर 5 है और एक्सरसाइज 5.7। तो आज हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे। इसमें ज़्यादा कुछ बनाने का नहीं है, इसमें समझने के लिए स्पेशली है। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में दिया हुआ है से ट्रू और फॉल्स, मतलब इसको सही या गलत बतलाना है। ये जो सेंटेंस दिया हुआ है क्या ये सही कह रहा है या गलत कह रहा है। फर्स्ट में दिया हुआ है each angle of a rectangle is a right angle. बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है और समझना है कि सभी एंगल जो है रेक्टेंगल का राइट एंगल होता है, रेक्टेंगल का सभी एंगल राइट एंगल होता है। तो रेक्टेंगल बनता कैसे है? तो इस तरह से ये रेक्टेंगल होता है और इसका सभी एंगल यहाँ पे 90 डिग्री, 90 डिग्री, 90 और यहाँ भी 90। तो सभी एंगल जो है राइट एंगल, 90 डिग्री का एंगल ही राइट एंगल कहलाता है। तो इसका मतलब है कि ये सही कह रहा है। तो यहाँ पे ट्रू दे देते हैं, टी लिख देते हैं, ट्रू हो गया। बी नंबर में the opposite sides of a rectangle are equal in length. Opposite side, ये रेक्टेंगल है तो ये जितना बड़ा होता है इसका अपोजिट ये हुआ, तो ये भी इतना ही बड़ा होता है, ये और ये इक्वल होता है, और ये जितना बड़ा होता है ये भी उतना ही बड़ा होता है, तो ये और ये इक्वल हो गया, तो अपोजिट साइड इक्वल होता है। तो यहाँ जो बोल रहा है बिल्कुल सही है, इसका मतलब है कि ये ट्रू है। ये हो गया। C number, diagonals of a square are perpendicular to one another. Square का परपेंड-, डायगोनल्स जो है वो एक दूसरे का परपेंडिकुलर होता है। तो डायगोनल्स कैसा होता है, डाय-, स्क्वायर कैसा होता है? स्क्वायर जो होता है फोर साइड इक्वल होता है, ये इक्वल कर दिए और डायगोनल्स यहाँ से यहाँ इसका और यहाँ से यहाँ इसको खींच लिया जाता है। तो यहाँ पे जो एंगल बनता है ये सीधा लाइन हो गया और सीधा लाइन पे ये, ये सीधा इस पे आ गया, इसका मतलब है कि ये 90 डिग्री और यहाँ भी 90 डिग्री, सब के सब 90 डिग्री, मतलब परपेंडिकुलर होता है। 90 डिग्री का एंगल जब एक लाइन किसी लाइन पे बनाता है उसको इंटरसेक्ट करके, तो वो परपेंडिकुलर कहलाता है। तो ये भी ट्रू हो जाएगा। तो यहाँ भी लिख देते हैं ट्रू, ये हो गया। अब यहाँ पे डी नंबर में क्या कह रहा है, all the sides of a rhombus are of equal length. तो रैम्बस जो होता है वो स्क्वायर से ही बनता है, लेकिन उसका एंगल्स जो होता है फोर साइडेड एंगल जो होता है 90 डिग्री का नहीं होता है, तो वो इस तरह से होता है, उसका फोर साइड जो होता है वो भी इक्वल होता है। इस तरह से ये इस तरह से हो जाता है, ये रैम्बस हो गया। तो इसका फोर साइड जो होता है वो इक्वल होता है। यहाँ क्या कह रहा है, all the sides of a rhombus are of equal length, तो ये सही बोल रहा है, तो ये इसका मतलब है कि ये ट्रू हो जाएगा, ट्रू हो गया। ई नंबर में all the sides of a parallelogram are of equal length. Parallelogram जो होता है वो रेक्टेंगल से बनता है, तो रेक्टेंगल इस तरह से हो गया, लेकिन ये क्या होता है, ये ऐसे हो जाता है। ये लाइन यहाँ खींचते हैं और फिर यहाँ पे खींचते हैं, ये बन गया ये पैरेललोग्राम हो गया, तो इसका एंगल्स जो होता है सभी एंगल 90 डिग्री के नहीं होते हैं, लेकिन ये अपोजिट साइड जो होता है वो इक्वल होता है, अपोजिट साइड इक्वल होता है, ऑल साइड इक्वल यहाँ पे बतला रहा है, all the sides of a parallelogram are of equal length, तो सभी साइड इसका इक्वल नहीं होता है, इसका मतलब है कि ये फॉल्स है। तो यहाँ पे एफ लिखते हैं, ये फॉल्स हो गया। और लास्ट में दिया हुआ है the opposite sides of a trapezium are parallel. Opposite side, तो ट्रेपीजियम का फिगर कैसा होता है, ये हुआ, ये हुआ और ये हुआ, तो इस तरह से ये हो गया ट्रेपीजियम। तो पैरेलल क्या होता है, यहाँ से यहाँ दूरी जो है इक्वल होना चाहिए और साथ साथ ये लाइन चलना चाहिए, तो वो पैरेलल होता है। लेकिन ये यहाँ पे इस तरह से है और ये इस तरह से है, अगर आगे चलेगा तो ये दोनों जाके सट जाएगा और ये दोनों इधर चलेगा तो ये ज़्यादा फैलते जाएगा, इसका मतलब है कि ये पैरेलल नहीं है। तो the opposite sides of a trapezium are parallel नहीं होता है, ये पैरेलल है लेकिन ये नहीं है, इसीलिए इसका आंसर फॉल्स हो जाएगा। ये कंप्लीट हो गया।